Hello friends, welcome to my YouTube channel. दोस्तों आज के इस वीडियो में हम vargmul एवं घनमूल के प्रश्नों को हल करेंगे, तो इसलिए वीडियो को अंत तक देखते रहें। आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। क्वेश्चन नंबर वन है, vargmul के अंदर एक हज़ार दो सौ पच्चीस बराबर क्या होगा। तो आइए इसे सॉल्व करते हैं। देखिए सबसे पहले हमें क्या करना है, एक हज़ार दो सौ पच्चीस के गुणनखंड निकालना है। तो यहाँ पर गुणनखंड निकालेंगे हम एक हज़ार दो सौ पच्चीस। देखिए अंतिम में पाँच है तो दो से तो भाग नहीं जाएगा, तीन से भी नहीं जाता। देखते हैं हम सीधे पाँच से देते हैं। पाँच दूनी दस, बचा दो हो गया बाईस, पाँच चौके बीस, फिर बचा दो हो गया पच्चीस, पाँचम पच्चीस, फिर पाँच से देते हैं, पाँच चौके बीस, बचा चार हो गया पैंतालीस, पाँच नौ पैंतालीस। अब देखिए अंतिम में नौ है और पाँच से बड़ी संख्या से देना है तो छः से जाएगा नहीं, सात से देते हैं, सात सतैया उनचास, फिर सात से देते हैं तो सात एकम सात। देखिए हमें vargmul से बाहर निकालना है तो दो दो के जोड़े बनाना है, तो पाँच का एक जोड़ा बन गया, एक सात का जोड़ा बन गया। तो इसको हम लिखेंगे पाँच का वर्ग मतलब पाँच का गुणा दो बार गुणा सात का वर्ग मतलब सात का गुणा दो बार। तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं vargmul के अंदर पाँच का वर्ग गुणा सात का वर्ग। एक हज़ार दो सौ पच्चीस को हम क्या लिख सकते हैं, पाँच का वर्ग गुणा सात का वर्ग। अब देखिए यहाँ पर घातांक का एक नियम काम करता है, ए का वर्ग गुणा बी का वर्ग बराबर होता है ए बी पूरे का वर्ग। ठीक है, ए की घात भी दो है, बी की घात भी दो है, जब घात समान है तो दोनों की एक साथ घात लगा देंगे। तो यहाँ पर हो जाएगा vargmul के अंदर पाँच गुणा सात पूरे की घात दो। ठीक है, अब देखिए ये vargmul को हटाते हैं तो वो घात में एक बटे दो के रूप में आता है। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर हटाते हैं, vargmul हटाएंगे तो ये हो जाएगा पाँच गुणा सात पूरे की घात दो गुणा, ये vargmul हटाएंगे तो वो घात के रूप में एक बटे दो के रूप में जाता है। ठीक है, तो ये अंश में है, ये हर में है, दो से दो को काट देंगे। ठीक है, तो पाँच गुणा सात की घात एक मतलब क्या होता है, पाँच गुणा सात ही होगा, तो सात पाना पैंतीस हो जाएगा ये, तो पैंतीस हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।